नमस्कार दोस्तों, Apical Agri Academy के यूट्यूब चैनल में एक बार पुनः आपका स्वागत है। साथियों, RHEO की एग्ज़ाम के लिए हॉर्टिकल्चर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे हम लोग डिस्कस कर रहे हैं और पिछले तीन वीडियो में मैं आपको बता चुका हूं कि RHEO की एग्ज़ाम का सिलेबस, उसका पैटर्न किस प्रकार का होता है और अलग-अलग एग्ज़ाम में जो क्वेश्चन आपकी एग्ज़ाम में पूछे हुए हैं, खास करके हॉर्टिकल्चर की जो अलग-अलग एग्ज़ाम हुई है उसमें जो क्वेश्चन आए हुए हैं उन्हीं पर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। आइए शुरुआत करते हैं आज के अगले क्वेश्चन के बारे में। और आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, चूँकि मैंने कल आपको 50 क्वेश्चन की प्रैक्टिस करवाई थी तो आज हम 50 से आगे स्टार्ट करने वाले हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, among the following fruit the richest source of the vitamin B two. इन सभी फलों में विटामिन बी टू का सबसे प्रचुरतम स्रोत कौन सा है? पपीता, राइप यानी कि पका हुआ पपीता, बेल, जैक फ्रूट यानी कि कटहल और मैंगो यानी कि आम। तो दोस्तों यहाँ पर विटामिन बी टू की हम बात करें तो जो बेल होता है वो विटामिन बी टू का सबसे अच्छा स्रोत होता है। तो विटामिन बी टू की हम बात करेंगे तो बेल जो है वो हमारा आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 52, deficiency of vitamin C ascorbic acid. Vitamin C को एस्कॉर्बिक एसिड कहा जाता है। In human diet leads to the development of, यानी कि अगर हमारे आहार में हमारे आहार में यदि विटामिन सी की कमी हो जाती है, विटामिन सी को एस्कॉर्बिक एसिड कहा जाता है, और यदि उसकी कमी हो जाती है तो फिर उसकी वजह से क्या होगा साथियों, विटामिन सी की कमी से स्कर्वी बीमारी हो जाती है। तो स्कर्वी का कारण क्या है? विटामिन सी की कमी हो जाना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, one gallon of water is equals to, एक गैलन जो पानी होता है वो उसका आयतन किसके बराबर होता है, ये हमारा क्वेश्चन है। और एक गैलन जो पानी दोस्तों वो 4.55 लीटर के बराबर होता है। तो हम कहेंगे एक गैलन पानी मतलब 4.55 लीटर। और फिर हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 54 की, the dwarfing rootstock of the guava. Dwarfing यानी कि बोने मूल वृंत की बात की गई है, और बोना मूल वृंत किसका? गुआवा यानी अमरूद में बोने मूल वृंत को क्या कहा जाता है? ऑप्शन में है ब्राजीलियन गुआवा, कैटलिया गुआवा और पाइनएप्पल गुआवा और चाइनीज गुआवा। तो साथियों यहाँ हमारा आंसर आएगा जो चाइनीज गुआवा होता है उसको हम ड्वार्फिंग रूटस्टॉक के रूप में जानते हैं। तो यहाँ हमारा आंसर आएगा कि जो चाइनीज गुआवा है वो अमरूद के अंदर बोना मूल वृंत कहलाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 55। थोड़ा सा क्वेश्चन जो है वो हमारा यहाँ पर लेंदी क्वेश्चन है, लेकिन चूंकि एग्जाम में आया हुआ है तो हमें डिस्कस तो करना ही है। मैच दी फॉलोइंग, यानी हमें यहाँ पर एक दो कॉलम दे रखे हैं, इनमें मैच दी पेयर, हमें पेयर को मैच करना है। फर्स्ट है नाफेड, और नाफेड के लिए यहाँ पर हम सामने बात करेंगे तो नाफेड जो है इन सभी में किसके साथ में मैच करेंगे, sunflower, Albert Mayer, device to measure the water depth और सीड प्लॉट टेक्निक। ये हमारे पांच ऑप्शन है और इन पांच को हम लोग यहाँ पर मैच करेंगे लिनोलिनिक एसिड के साथ, एग्रीकल्चर मार्केटिंग के साथ में, piezometer, piezo M E T E R है ना, यहाँ पर ये M E T E R piezometer, Etawah pilot project और पोटेटो यानी कि आलू। साथियों यहाँ फर्स्ट में अगर देखा जाए तो क्वेश्चन है कि नाफेड क्या है। नाफेड का रिलेशन हम बात करेंगे यहाँ पर तो वो एग्रीकल्चर मार्केटिंग के साथ में आएगा, क्योंकि ये जो नाफेड है ये हम बात कह सकते हैं कि एग्रीकल्चर की मार्केटिंग के लिए जिम्मेदार एक संगठन है। और सेकंड हम बात करेंगे सनफ्लावर, और सनफ्लावर का जो ऑयल होता है दोस्तों उसमें लिनोलिक एसिड होता है। हमने पढ़ा होगा PUFA, P U F A, PUFA, poly unsaturated fatty acid. और पूफा जो होता है वो सनफ्लावर यानी कि सूर्यमुखी के तेल में बहुत प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, जो कि हार्ट के पेशेंट के लिए सबसे अच्छा होता है। तो लिनोलिक एसिड जो है वो उसका संबंध सनफ्लावर से है। अल्बर्ट मेयर की हम बात करें तो Etawah pilot project, Etawah pilot जो प्रोजेक्ट है उसके लिए अल्बर्ट मेयर जो है वो संबंधित है। और device to measure the water depth, पानी की गहराई को, पानी की गहराई को मापने वाला यंत्र कौन सा होता है, पीजोमीटर। तो यहाँ पर पीजोमीटर जो है वो पानी की गहराई मापेगा। और सीड प्लॉट टेक्निक, उसके लिए पोटेटो यानी कि आलू के लिए बीज प्रक्षेत्र तकनीकी, और हम कह सकते हैं कि पुष्करनाथ जो हैं वो इससे संबंधित व्यक्ति है एसपीटी के लिए। और ये वायरस फ्री ट्यूबर, वायरस से मुक्त कंद प्राप्त करने के लिए ये जो टेक्निक है एसपीटी, तो ये हम बात कर सकते हैं ये हमारा यहाँ पर आंसर होगा। और उसके हिसाब से अगर देखा जाए कि कॉलम सही वाला कौन सा है तो नाफेड के लिए हम बात कर रहे हैं तो वो एग्रीकल्चर मार्केटिंग यानी कि फर्स्ट वाले के सामने बी वाला हमारा करेक्ट है। तो फर्स्ट के सामने बी यानी कि ए और डी, ये दो ऐसे ऑप्शन है जिसमें फर्स्ट के लिए बी वाला सही है। सनफ्लावर की हम बात करेंगे लिनोलिक एसिड यानी कि सेकंड वाले के साथ में ए आएगा, तो यहाँ पर सेकंड के साथ में ए यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है। थर्ड है अल्बर्ट मायर और वो जो है उसका ऑप्शन है डी, तो थर्ड वाले के सामने डी यानी कि थर्ड वाले के सामने डी है। अब देखिए इन तीन को ही हम लोगों ने अभी देखा है और दो अभी हमारे बाकी है, लेकिन फर्स्ट, सेकंड और थर्ड ये हो गया है और थर्ड के सामने डी और यहाँ पर आ नहीं रहा है, it means ए वाला जो ऑप्शन है वो हमारा करेक्ट ऑप्शन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें, और इसी प्रकार के जो क्वेश्चन है आपकी एग्जाम में आते हैं, बस ये कि हमें हमारा बेस जो है वो बड़ा स्ट्रोंग होना चाहिए, क्योंकि कई बार क्वेश्चन जो है वो कंफ्यूज भी कर देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, the following crop does not belongs to the call crop.
इनमें से वो कौन सी फसल है जो कोल क्रॉप से संबंधित नहीं है? पहले हम बात करेंगे जो कोल क्रॉप है इसका मीनिंग क्या होता है। तो जो हम गोभी वर्गीय जो सब्जियां होती है, खास करके कॉलीफ्लावर की हम बात करें, केबेज की बात करें, इनको कोल क्रॉप कहा गया है। तो यहाँ पर ऑप्शन देखिए, केल, टर्निप, टर्निप यानी कि शलजम, कैबेज यानी कि पत्ता गोभी और कॉलीफ्लावर यानी कि फूल गोभी, इन सभी में कोल क्रॉप कौन है दोस्तों? तो केल को भी कोल क्रॉप कहा गया है, कैबेज भी कोल क्रॉप में आती है, कॉलीफ्लावर भी कोल क्रॉप में आती है, लेकिन टर्निप, शलजम जो है ये कोल क्रॉप में नहीं आती। तो यहाँ हमारा आंसर आएगा कि जो बी आंसर है ये वाला करेक्ट है, ये कोल क्रॉप के अंदर नहीं आती। चलिए नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ें। अगला क्वेश्चन है tongue grafting. Tongue grafting of the propagation is generally used in, प्रसारण की जो टंग ग्राफ्टिंग है जिसको जिह्वा उपरोपण भी कहा जाता है, ये टंग ग्राफ्टिंग कौन से फल में अपनाई जाती है? ग्रेप अंगूर, वॉलनट यानी कि अखरोट, गुआवा यानी कि अमरूद और एप्पल यानी कि सेवफल की हम बात करें दोस्तों, टंग ग्राफ्टिंग जो है वो एप्पल के अंदर सबसे अधिक प्रचलित है, तो यहाँ हमारा आंसर आएगा एप्पल। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है more than 50% of the area under grape in India is, यानी कि अंगूर का भारत के अंदर जितना भी क्षेत्रफल है उसका 50% से भी ज़्यादा जो क्षेत्र है वो कौन सी वैरायटी के द्वारा कवर किया जाता है, या हम यूं भी कह सकते हैं कि अंगूर की वो कौन सी वैरायटी है जो सबसे अधिक एरिया में लगाई जाती है। ऑप्शन में थॉमसन सीडलेस, दिल खुश होना चाहिए यहाँ पर, तो ये दिल खुश और परलेट, परलेट और अनाबे शाही। दोस्तों इन सभी में हम बात करेंगे जो थॉमसन सीडलेस है वो सबसे ज़्यादा प्रचलित किस्म है अंगूर की, तो most popular variety of the grape तो वो है थॉमसन सीडलेस, तो हमारा आंसर यहाँ पर थॉमसन सीडलेस आएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है rains during the ripening of the grapes causes, यानी कि अंगूर के पकते समय यदि बारिश हो जाती है तब क्या समस्या आती है? Low TSS, fruit drop, berry cracking या हाई मार्केटेबल यील्ड, यानी कि अंगूर के पकते समय अगर बारिश हो जाएगी तो क्या समस्या उत्पन्न हो जाएगी? बेरी क्रैकिंग की समस्या वहां पर डेवलप हो जाती है। तो आपको ध्यान रखना है कि अगर राइपनिंग के टाइम पे अंगूर के पकते समय बारिश हो जाती है तो अंगूर के फलों में क्रैकिंग यानी कि फल फटने लगते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, Nifin system of the training is used in, यानी कि ट्रेनिंग का जो निफिन प्रणाली है वो किसके अंदर अपनाई जाती है? लीची के अंदर, पपाया के अंदर, मैंगो या ग्रेप के अंदर। तो साथियों यहाँ पर ट्रेनिंग की हम बात करेंगे तो हमारा जो आंसर आएगा वो आएगा ग्रेप।
और बहुत अच्छा क्वेश्चन होता है एग्जाम के अंदर कि अंगूर के अंदर ट्रेनिंग की जाती है या प्रूनिंग की जाती है। ग्रेप में ट्रेनिंग करते हैं या प्रूनिंग करते हैं, तो हमें ध्यान रखना है कि ग्रेप के अंदर ट्रेनिंग और प्रूनिंग दोनों की जाती है। और बहुत अच्छा क्वेश्चन आता है कि जब हम बात करें ट्रेनिंग की, जिसके अंदर निफिन सिस्टम भी आता है और बोवर सिस्टम भी आता है, और अगर हम बात करेंगे कि प्रूनिंग की, तो प्रूनिंग के दो अलग अलग टाइमिंग जो है वो भी आपकी एग्जाम में पूछी हुई है। फॉर एग्जांपल साउथ इंडिया की हम बात करें कि साउथ इंडिया में बैकवर्ड प्रूनिंग कब की जाती है, फॉरवर्ड प्रूनिंग कब की जाती है, तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि ग्रेप की हम बात करेंगे तो ग्रेप में ट्रेनिंग और प्रूनिंग दोनों ही की जाती है। और एक बार तो एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन भी आया था कि हेवी प्रूनिंग यानी कि भारी काट छांट कौन से फल के अंदर की जाती है, तो आपको ध्यान रखना है कि जो बेर होता है उसमें हेवी प्रूनिंग भी की जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़े। अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो है which of the following vegetable is not transplanted, यानी कि कौन सी ऐसी सब्जी है जिसमें ट्रांसप्लांटिंग नहीं की जाती, यानी जिसकी जिसका रोपा तैयार नहीं करता। ट्रांसप्लांटिंग मतलब प्रतिरोपण नहीं किया जाता। कॉलीफ्लावर इसकी नर्सरी तैयार की जाती है, टोमेटो टमाटर की भी नर्सरी तैयार की जाती है, मूली रेडिश की नर्सरी तैयार नहीं करते, डायरेक्ट सीडिंग कर देते हैं, और बैंगन की भी नर्सरी तैयार की जाती है। तो यहाँ पर हम कहेंगे मूली में ट्रांसप्लांटिंग करने की आवश्यकता नहीं होती, डायरेक्ट बुआई वहां पर हम लोग कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें। अगला हमारा क्वेश्चन है up to date variety. Up to date variety of the potato is introduced from. आलू की जो अप टू डेट किस्म है साथियों, अप टू डेट किस्म आलू की बहुत ही ज्यादा प्रचलित किस्म है, ये आपको ध्यान रखना है। और आलू की अप टू डेट किस्म को कहां से इंट्रोड्यूस किया गया, भारत में कहां से लाया गया है, ये क्वेश्चन है। ऑप्शन में यूएस है, पेरू, आयरलैंड और चाइना। तो आपको ध्यान रखना है कि जो अप टू डेट वैरायटी है आलू की, बहुत ही प्रचलित किस्म है, इसको भारत के अंदर आयरलैंड से इंट्रोड्यूस किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बकवीट is a, ये जो बकवीट होता है ये क्या है? सीरियल यानी कि अनाज है, फाइबर यानी कि रेशे वाली फसल है, फ्रूट यानी कि किसी फल का नाम है, या ये स्यूडो सीरियल या झूठा अनाज है। तो बकवीट क्या है? वैसे तो वीट देख करके लगता है कि वीट मतलब तो गेहूं, गेहूं यानी कि अनाज, सीरियल, लेकिन बकवीट जो है दोस्तों ये एक प्रकार की सब्जी होती है, इसको हम लोग यहाँ पर कहेंगे झूठा अनाज। तो बकवीट को झूठा अनाज या स्यूडो सीरियल कहा जाता है। और कई बार तो बकवीट का बोटनिकल नेम जो है वो भी आपकी एग्जाम में पूछ लेते हैं। तो बकवीट का जो वानस्पतिक नाम है वो है फेगोपाइरम एस्कुलेंटम। बकवीट का बोटनिकल नेम क्या है? फेगोपाइरम एस्कुलेंटम बकवीट का बोटनिकल नेम है। और पोलीगोनेसी इसकी फैमिली है और इसको एज ए वेजिटेबल जो है वो यूज किया जाता है। तो ये बकवीट में अगर वीट शब्द लगा हुआ है it means ये कोई सीरियल नहीं है, ये कंफ्यूज करने के लिए इसको झूठा अनाज कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है the edible part of the pomegranate.
अनार में, अनार में कौन सा भाग जो है वो खाया जाता है या अनार का खाया जाने वाला भाग कौन सा है? फर्स्ट है टेस्टा या जूसी सीड कॉट, सेकंड है एंडोस्पर्म, थर्ड है थैलामस और चौथा है एरिल। साथियों अनार के एडेबल पार्ट की हम बात करेंगे तो टेस्टा या जूसी सीड कोट ये अनार के अंदर खाया जाता है। और एक बात मैं आपको बता दूं, जिस फल में हम लोग थैलामस खाते हैं, पुष्पासन, जिस फल के अंदर थैलामस खाया जाता है या पुष्पासन खाया जाता है उसको फॉल्स फ्रूट या झूठा फल कहा जाता है, जिसका बेस्ट एग्जाम्पल है एप्पल। एप्पल यानी कि सेमफल जो होता है वो एक झूठा फल है। और क्यों झूठा फल है? क्योंकि वो थैलामस जो है वहां से डेवलप हुआ है और वो सारे फल जो ओवरी के अलावा, अंडाशय के अलावा किसी अन्य भाग से विकसित हो जाते हैं और हम अंडाशय को छोड़ करके फल का कोई और भाग यदि खाते हैं तो उसको झूठा फल कहा जाता है। और कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा हुआ है कि झूठे फल का एग्जाम्पल क्या है, तो एप्पल, सेब जो है सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है फॉल्स फ्रूट का, चूंकि उसमें थैलामस खाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, richest source of the vitamin C. Vitamin C का सबसे प्रचुर स्रोत कौन सा है? और ऑप्शन में है आंवला, बेर, बेल और एप्पल। साथियों यहाँ पर विटामिन सी इन ऑप्शन की हम बात करें तो विटामिन सी यहाँ पर आंवले में सबसे ज्यादा है ऑप्शन के हिसाब से। और वैसे अगर देखा जाए तो बारबाडोस चेरी जो होता है उसमें विटामिन सी सबसे ज्यादा होता है। तो हाईएस्ट जो परसेंटेज होता है विटामिन सी का वो बारबाडोस चेरी में होता है। और यहाँ पर ऑप्शन की हम बात करेंगे तो आंवले के अंदर विटामिन सी सबसे ज्यादा होगा। चलिए आ, उसके बाद हम बात करें अगले क्वेश्चन की। क्वेश्चन है हमारा vector of the greening disease of the citrus. Citrus नींबू वर्गीय जो फल है उसमें जो ग्रीनिंग नाम की बीमारी है उसका वाहक कौन है, उसका वेक्टर कौन है? ऑप्शन में है एफिड यानी कि माहू, लीफ माइनर यानी कि पर्ण सुरंग और साइला और नन ऑफ these. साथियों सिट्रस में जो ग्रीनिंग डिसीज होती है उसका जो वेक्टर होता है वो साइला होता है। तो सिट्रस साइला जो होता है ये वेक्टर है किसका, ग्रीनिंग डिसीज का। अगर हम बात करें कि जो लीफ माइनर होता है ये किसका वेक्टर है, आपको ध्यान रखना है कि लीफ माइनर जो होता है वो सिट्रस में केंकर के लिए, केंकर के लिए वेक्टर यानी कि वाहक का काम करता है। और एफिड जो होता है ये सिट्रस में ट्रिस्टेजा वायरस का वेक्टर होता है। समझिए आप, एफिड जो है वो ट्रिस्टेजा वायरस का वेक्टर कहलाएगा, लीफ माइनर जो है वो केंकर की हम बात करेंगे उसका वेक्टर कहलाएगा, और साइला जो होता है ये ग्रीनिंग का जो वेक्टर होता है, ये आपको ध्यान रखना है। बड़ा अच्छा क्वेश्चन जो है यहाँ पर वेक्टर के ऊपर आपकी एग्जाम में वो पूछ सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें। अगला क्वेश्चन है सिट्रस कैंकर। अभी हम बात कर रहे थे कैंकर, बैक्टीरिया से होने वाले disease. Citrus canker is caused by, तो सिट्रस कैंकर जो है दोस्तों ये बैक्टीरिया से होने वाली डिसीज है, जेंथोमोनास सिट्री।
जेंथोमोनास सिट्री बैक्टीरिया का नाम है और उसका वेक्टर कौन है, तो अभी आपको मैंने बताया कि जो लीफ माइनर होता है पर्ण सुरंग, वो इसका वेक्टर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, red rust is caused by. Red rust यानी कि लाल गेरुआ, रेड रस्ट जो है ये समस्या किसके द्वारा होती है? ऑप्शन में है एल्गी यानी कि शैवाल, फंगस यानी कि कवक, वायरस मतलब विषाणु और बैक्टीरिया मतलब जीवाणु। वैसे अगर देखा जाए तो जमाने भर के जितने भी रस्ट हैं सारे के सारे रस्ट की हम बात करें तो अधिकांश rust, most of the rust disease वो फंगाई, फंगस के द्वारा होती है। फिर चाहे हम वीट में, गेहूं में ब्लैक रस्ट, ब्राउन रस्ट या येलो रस्ट की बात कर ले, या फिर मस्टर्ड में, सरसों में हम लोग व्हाइट रस्ट की बात करें, सारे रस्ट जो है जनरली वो फंगस के द्वारा होता है। लेकिन यहाँ पर अगर बात करी जाए रेड रस्ट की, तो रेड रस्ट यानी कि जो लाल गेरुआ है, ये चाय, कॉफ़ी और लीची की हम बात करें, मैंगो की बात करें, इसमें ये रेड रस्ट जो है ये लगता है। और ये अपवाद दोस्तों, क्योंकि बाकी जो रस्ट हैं वो फंगस से होते हैं, लेकिन जो लाल गेरुआ है ये एल्गी यानी कि शैवाल से होता है। तो आपको ध्यान रखना है कि रेड रस्ट, अच्छा कई बार तो यहाँ पर कंफ्यूजन कैसे होता है, रेड रस्ट को कई बार बच्चे रेड रोट समझ लेते हैं, शुगर केन में गन्ने की बीमारी है लाल सड़न, रेड रोट, लेकिन ये रेड रोट नहीं है, रेड रस्ट है। और रेड रस्ट एल्गी मतलब शैवाल से होता है, किसके अंदर? आम के अंदर, चाय के अंदर, कॉफी के अंदर, लीची के अंदर। और रेड रस्ट जो है वो जो एल्गी है, शैवाल है, उसका नाम है सीफेल्यूरोस। तो जो एल्गी होती है, शैवाल होती है, जनरली वो प्लांट की कैटेगरी में आ रही है, फोटोसिंथेसिस करती है, लेकिन सिफेल्यूरोस नाम की जो शैवाल है वो एक पैरासिटिक एल्गी यानी कि परजीवी शैवाल है, तो वो यहाँ पर आ, रेड रस्ट के लिए जिम्मेदार है। तो शैवाल का नाम भी आपको ध्यान रखना है, सीफेल्यूरोस जो है उस एल्गी का नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एन आई ए एम नियाम, ये नियाम जो है ये कहां पर स्थित है? अजमेर, वाराणसी, लखनऊ और Jaipur. <coughs> Sorry, NIAM national institute of agriculture marketing, NIAM का जो पूरा नाम है वह है national institute for agriculture marketing और ये जयपुर में स्थित है। कहां पर है? जयपुर में। तो हम बात करेंगे NIAM national institute of agriculture marketing कहां पर स्थित है? जयपुर में स्थित है। फिर हम बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, और अगला जो क्वेश्चन है हमारा मार्मलेड। मार्मलेड की हम बात करें, marmalade is prepared from the fruit of, मार्मलेड कौन से फल से तैयार किया जाता है? ऑप्शन में सिट्रस, एप्पल, मैंगो और गुआवा। साथियों मार्मलेड एक प्रकार की जेली के समान ही खाद्य पदार्थ है, बस फर्क ये है कि मार्मलेड जब बनाया जाता है तो जिस प्रकार से जेली की हम बात करते हैं, जेली में एक्वाटिक सॉल्यूशन फलों का जलीय रस लिया जाता है, जबकि मार्मलेड में क्या होता है, पल्प यानी कि जो गुदा होता है वो प्लस पील मतलब जो छिलका होता है, उन दोनों को शामिल कर लिया जाता है। तो यहाँ पर मार्मलेड में छिलका और गुदा दोनों ले लिया जाता है, इसलिए इसका स्वाद थोड़ा सा कड़वा होता है और ये सिट्रस यानी कि नींबू वर्गीय फलों से तैयार किया जाता है। तो मार्मलेड जो है वो सिट्रस से तैयार किया जाने वाला एक खाद्य पदार्थ है। नेक्स्ट है the best storage temperature for the onion. Onion यानी कि प्याज के भंडारण के लिए सबसे अच्छा तापमान कौन सा है? और zero degree, minus five degree, five degree और टेन डिग्री। साथियों प्याज के भंडारण के लिए प्याज और लहसुन, ओनियन और गार्लिक, इनके लिए जीरो डिग्री सेल्सियस जो टेम्परेचर होता है ये सबसे बेस्ट होता है। और यदि पोटैटो की बात की जाए, आलू की बात की जाए, तो चार से पाँच डिग्री जो तापमान होता है वो आलू के भंडारण के लिए सबसे अच्छा होता है। लेकिन चूंकि क्वेश्चन यहाँ पर प्याज का है तो हम बात करेंगे जीरो डिग्री सेल्सियस जो है वो ओनियन के स्टोरेज के लिए सबसे बेस्ट माना जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, most of the banana species are, अधिकांश जो केले की किस्में हैं, most of the banana species, केले की अधिकांश प्रजातियां हैं वो कौन से ग्रुप में आती है? ट्रिप्लोइडी यानी कि थ्री एक्स, डिप्लोइड यानी कि टू एक्स, हैप्लोइड यानी कि सिंगल एन की हम बात करें, और हेक्साप्लोइड मतलब सिक्स एक्स। या हम बात करेंगे केले की अधिकांश जो प्रजातियां हैं वो ट्रिप्लोइडी लेवल की है, और ट्रिप्लोइडी लेवल होने की वजह से ही बनाना के अंदर सीडलेसनेस यानी कि बीज नहीं बनता, तो वे सारे प्लांट जो ट्रिप्लोइड होते हैं उनमें सीड फॉर्मेशन नहीं हो पाता, और केले की अधिकांश जो प्रजातियां हैं वो ट्रिप्लोइड या थ्री एक्स वाली है। फिर हम बात करेंगे अगले क्वेश्चन की, which is a non climatic fruit, इनमें से कौन सा जो फल है वो नॉन क्लाइमेटिक है? ऑप्शन में है जैक फ्रूट यानी कि कटहल, बनाना मतलब केला, और पपाया पपीता, और ऑरेंज संतरे की हम बात करें। सबसे पहले हम बात करेंगे नॉन क्लाइमेट्रिक का मतलब क्या होता है। जब किसी फ्रूट में श्वसन दर या रेस्पिरेशन रेट की हम बात करें वो फल के पकते समय कम हो जाती है, यानी कि फल के पकते समय यदि उसमें श्वसन दर कम हो रही है, the rate of the respiration is decline at the time of the maturity, तो जब ऐसे फल जिनमें श्वसन दर पकते समय कम हो जाती है, कम मात्रा में इथाइलिन गैस रिलीज करते हैं, तब इस प्रकार के फलों को नॉन क्लाइमेटिक फ्रूट कहते हैं। और इस प्रकार के फलों को हम लोग यदि कच्चा तोड़ लेते हैं, समय के पहले, राइपनिंग के पहले यदि तोड़ लेते हैं, तो इनकी राइपनिंग बाद में नहीं होती, चूंकि इनमें रेस्पिरेशन की जो रेट है, श्वसन की जो दर है वो कम हो जाती है, तो इनको हम लोग कच्चा नहीं तोड़ते। और यहाँ ऑप्शन की हम बात करेंगे जो ऑरेंज है, ऑरेंज की हम बात कर ले, या फिर जितने भी सिट्रस, सिट्रस फ्रूट है हमारे, नींबू वर्गीय फल, वो सब के सब नॉन क्लाइमेट्रिक फ्रूट कहलाते हैं। तो यहाँ हमारा आंसर आएगा ऑरेंज या जो सिट्रस फ्रूट होते हैं ये नॉन क्लाइमेट्रिक होते हैं। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, which is a climacteric fruit, इसी का अपोजिट इनमें से कौन सा फल है जो क्लाइमेट्रिक फल कहलाता है। पहले हम बात करेंगे क्लाइमेट्रिक फल का मतलब क्या। ऐसे फल जिनमें तोड़ने के बाद पकते समय श्वसन दर बढ़ जाती है, रेस्पिरेशन रेट जो है वो इंक्रीज हो रहा है। कब? At the time of the maturity. पकते समय श्वसन दर अगर बढ़ जाती है तो वो अधिक मात्रा में इथाइलिन गैस रिलीज करते हैं, ज्यादा मात्रा में इथाइलिन गैस छोड़ेंगे और इथाइलिन गैस जो होती है फलों को पकाने के लिए जिम्मेदार होती है, इसीलिए इथाइलिन को फ्रूट राइपनिंग हार्मोन भी कहा गया है। तो यहाँ पर हम बात करेंगे तो ग्रेप्स यानी कि अंगूर, पोमोग्रेनेट अनार, सपोटा यानी कि चीकू और इधर लीची है। साथियों यहाँ पर क्लाइमेटिक फ्रूट की हम बात करेंगे तो सपोटा, चीकू जो है वो इन फलों में क्लाइमेट्रिक फ्रूट कहलाता है। चलिए, और वैसे एक क्वेश्चन आपको ध्यान रखना है कि उस फल का नाम बताइए जो सबसे अधिक मात्रा में इथाइलिन गैस रिलीज करता है। ऐसा भी क्वेश्चन आपकी एग्जाम में कई बार आया हुआ है, तो आपको ध्यान रखना है कि क्लाइमेट्रिक फ्रूट में सबसे अधिक मात्रा में इथाइलिन गैस को रिलीज करने वाला जो फल है वो एप्पल है। तो एप्पल जो है वो क्लाइमेटिक फ्रूट में सबसे पहले स्थान पर आता है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें, हमारा क्वेश्चन है बनाना की जो वैरायटियां हैं कौन कौन सी, गोल्ड फिंगर, क्लू टेपारोट और बोर्डलेस अल्टाफोर्ट। ये जो केले की किस्में हैं ये किस प्रकार की किस्में हैं? थ्री एक्स मतलब ट्रिप्लोइडी, फोर एक्स मतलब टेट्राप्लोइडी, टू एक्स मतलब डिप्लोइडी या नन यानी कि कोई नहीं। अभी हम लोगों ने थोड़ी देर पहले पढ़ा था कि केले की अधिकांश जो प्रजातियां हैं, most of the species of the banana, वो ट्रिप्लोइड है, थ्री एक्स वाली है। लेकिन यहाँ ये जो वैरायटियां हैं, गोल्ड फिंगर की बात करें, क्लू टेपारोट की बात करें, बोर्डलेस अल्ट्राफोर्ट की बात करें, ये थ्री एक्स में नहीं आएगी, ये सब की सब फोर एक्स या टेट्राप्लोइड वैरायटी है। बहुत अच्छा क्वेश्चन आपकी एग्जाम का है ये कि बनाना की अधिकांश प्रजातियां अगर थ्री एक्स है, ट्रिप्लोइड है, तो फिर फोर एक्स वाली वैरायटी कौन कौन सी है? तो यहाँ पर ध्यान रखना पड़ेगा कि ये जो वैरायटियां है ये फोर एक्स वैरायटी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, sugar present in the grape, अंगूर की शर्करा का नाम क्या है? अंगूर में कौन सी शर्करा पाई जाती है? वैसे अगर देखा जाए तो सभी फलों के अंदर फ्रक्टोज पाई जाती है और फ्रक्टोज को सबसे मीठी शर्करा या स्वीटेस्ट शुगर कहा जाता है। तो बाकी सभी फलों में फलों की जो शर्करा होती है फ्रूट शुगर, वो फ्रक्टोज होती है। लेकिन अंगूर की हम बात करेंगे तो ग्लूकोज जो है वो अंगूर के अंदर पाया जाता है। तो अंगूर की शर्करा को हम लोग ग्लूकोज कहेंगे और बाकी फलों में वो फ्रक्टोज होती है। चलिए नेक्स्ट हम बात करें, अगला जो क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 77, वैक्सीन of fruit is done mainly to reduce. फलों में वैक्सिंग जो किया जाता है, वैक्सिंग मतलब मोम की, वैक्स की कोटिंग कर देना, मोम की परत चढ़ा देना, वो क्यों किया जाता है? श्वसन कम करने के लिए, वाष्पोत्सर्जन कम करने के लिए, राइपनिंग यानी कि पकने की प्रक्रिया को धीमा करने के लिए, या ट्रांसपिरेशन और रेस्पिरेशन इन दोनों को कम करने के लिए। तो दोस्तों यहाँ हमारा आंसर आएगा वैक्सिंग जो की जाती है, मोम की जो परत चढ़ाई जाती है, वो ट्रांसपिरेशन और रेस्पिरेशन दोनों को कम करने के लिए किया जाता है। और इन दोनों में भी जो मेनली आंसर आएगा वो रेस्पायरेशन को कम करना। मुख्य आंसर जो हमारा है वो श्वसन की दर को कम करने के लिए, और यहाँ का देखा जाए तो दोनों इसके आंसर सही है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़े। Which of the following is a rich source of fat? वसा का प्रचुरतम स्रोत कौन सा है? हालांकि ऐसा क्वेश्चन हम लोगों ने पिछले पेपर के अंदर भी डिस्कस किया था। और यहाँ पर आंवला, सिट्रस, अरेका नट यानी कि सुपारी और वॉलनट यानी कि अखरोट, इनमें सबसे अधिक वसा किसके अंदर है? तो नो डाउट वॉलनट या जो अखरोट होता है उसमें वसा की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है। और आपको मैंने पहले भी कहा है जिसमें वसा ज़्यादा है उससे एनर्जी यानी कि कैलोरी भी हमें ज़्यादा मिलेगी। तो अखरोट को हम लोग ज़्यादा वसा वाला फल भी कह सकते हैं और ज़्यादा कैलोरी प्रदान करने वाला फल भी कह सकते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, which of the following is an aggregate fruit? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। एग्रीगेट फ्रूट या पुंज फल किसे कहा जाता है? हिंदी की बात करें तो पुंज फल या इंग्लिश की बात करें तो एग्रीगेट फ्रूट कौन सा है? गुआवा यानी कि अमरूद, स्ट्रॉबेरी की बात करें, सिट्रस या फिर पाइनएप्पल। तो इसमें एग्रीगेट फ्रूट कौन सा है? साथियों गुआवा की हम बात करें और सिट्रस की बात करें, ये दोनों तो सिंपल फ्रूट के अंदर आते हैं और सिंपल फ्रूट में भी गुआवा जो है वो बेरी कहलाता है और सिट्रस की हम बात करेंगे वो हेस्पिरिडियम कहलाता है। तो दो तो हमारे आंसर हो नहीं सकते क्योंकि एक जो है वो बेरी है सिंपल फ्रूट के अंदर और एक जो है वो मॉडिफाइड बेरी है, कौन? सिट्रस, जिसको हम लोग हेस्पिरिडियम कहते हैं। पाइनएप्पल जो है ये कंपोजिट फल कहलाता है। पाइनएप्पल को कंपोजिट फल कहेंगे तो हमारा आंसर आएगा स्ट्रॉबेरी। स्ट्रॉबेरी जो होता है वो एग्रीगेट या पुंज फल कहलाता है और एग्रीगेट फल के अंदर स्ट्रॉबेरी के अलावा कस्टर्ड एप्पल यानी कि सीताफल भी आता है, है ना। तो ये आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर स्ट्रॉबेरी और जो कस्टर्ड एप्पल है ये दोनों जो है वो एग्रीगेट फ्रूट के एग्जाम्पल हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें और हॉर्टिकल्चर की एग्जाम की हम बात कर रहे हैं तो फलों की जो मार्फोलॉजी है इसके ऊपर बहुत अच्छा क्वेश्चन आता है। तो सरल फल कौन कौन से हैं, सिंपल फ्रूट, कंपोजिट जो है मल्टीपल वो कौन कौन से हैं और एग्रीगेट कौन कौन से हैं, ये सारे आपको याद होना चाहिए।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, I I H R is situated at, हालांकि इस क्वेश्चन पे मैंने पिछले वाले लेक्चर में डिस्कस किया था, Indian Institute of Horticulture Research कहाँ पे? बेंगलोर में स्थित है। और एक बात मैंने आपको बताई थी कि बेंगलोर से जो भी वैरायटी निकलती है उसके नाम के आगे अर्का जो टर्म है उसका इस्तेमाल किया जाता है, तो अर्का जो सीरीज है वो बेंगलोर से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, the average daily requirement of the vegetable for adult human, यानी कि वयस्क व्यक्ति के लिए प्रतिदिन कितनी सब्जियों की आवश्यकता होती है, और ऐसा किसने कहा है? ICMR। ICMR यानी कि Indian Council of Medical Research, Indian Council of Medical Research के हिसाब से एक वयस्क व्यक्ति को प्रतिदिन कितनी सब्जी खाना चाहिए? ऑप्शन में है 510 ग्राम, 285 ग्राम, 180 ग्राम और 130 ग्राम। साथियों, वयस्क व्यक्ति को प्रतिदिन सब्जियों की आवश्यकता होती है लगभग 285 से 300 ग्राम के आसपास। ये डेली रिक्वायरमेंट है वेजिटेबल की। यदि यहाँ पर फल की हम बात करते हैं कि फ्रूट की रिक्वायरमेंट कितनी है, तो आपको ध्यान रखना है कि फ्रूट की जब बात करेंगे तो 120 ग्राम, 120 ग्राम जो है वो हमें प्रतिदिन फल खाना चाहिए। तो फल और सब्जियों की रिक्वायरमेंट कितनी है ये आपको ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़े, और अगला जो क्वेश्चन है वो है strawberry is propagated through the, strawberry का प्रसारण किस प्रकार से किया जाता है? स्ट्रॉबेरी और स्ट्रॉबेरी के ऊपर यहां हम बात करें प्रोपोगेशन की, तो इसका प्रोपोगेशन रनर के द्वारा किया जाता है। तो स्ट्रॉबेरी को रनर से लगाया जाता है। लेकिन स्ट्रॉबेरी के ऊपर एक बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है कि इसका प्लोइडी लेवल क्या है। स्ट्रॉबेरी जो है वो इसका प्लोइडी लेवल क्या है, हम बोलेंगे ये एलो ऑक्टाप्लोइड है। स्ट्रॉबेरी एलो ऑक्टाप्लोइड है और ये मैन मेड फ्रूट कहलाता है, मानव निर्मित फल। तो मानव निर्मित फल की हम बात करेंगे स्ट्रॉबेरी आएगा। मानव निर्मित अनाज की जब बात करते हैं तो वहां पर टेट्रिकल की हम बात करते हैं, और स्ट्रॉबेरी जो कि मैन मेड फ्रूट है इसको रनर्स के द्वारा लगाया जाता है। इसका प्लोइडी लेवल कितना है तो ये ऑक्टाप्लोइड है, और वो भी कौन सा वाला, एलो ऑक्टाप्लोइड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, और ये क्वेश्चन भी बहुत बार कई प्रकार की परीक्षाओं में पूछा गया है। Winter banana is the variety of the fruit. Winter banana एक किस्म है, ये कौन से फल में आती है? आंवला, एप्पल, बनाना और पाइनएप्पल। साथियों विंटर बनाना एप्पल की वैरायटी है, और कंफ्यूज यहां पर बहुत सारे बच्चे इस प्रकार से हो जाते हैं कि विंटर बनाना की बजाय कभी-कभी स्वीट बनाना ऑप्शन में आ जाता है। स्वीट बनाना किसकी वैरायटी है?
बच्चों ने क्या पढ़ रखा है? विंटर बनाना। एग्जाम में क्या किया? स्वीट बनाना। तो स्वीट बनाना किसकी वैरायटी है? आपको ध्यान रखना है कि ये स्वीट पेपर, स्वीट पेपर यानी कि शिमला मिर्च की वैरायटी है। शिमला मिर्च की वैरायटी है कौन सी? स्वीट बनाना। तो स्वीट बनाना शिमला मिर्च में आएगा और जो विंटर बनाना है वो एप्पल की वैरायटी है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, following is the dwarfing root stock of the apple. Apple यानी कि सेमफल का सबसे बोना मूल वृंत कौन सा है? M twenty five, M fifteen, M nine और एम वन। साथियों एम नाइन जो है ये एप्पल का ड्वार्फिंग रूट स्टॉक है। और अभी तक हम बात करें तो कल वाले पेपर में और आज के पेपर में तीन ऐसे हम लोगों ने ड्वार्फिंग रूट स्टॉक पढ़ लिए हैं जिनकी हाइट बहुत छोटी होती है। मैंगो में हमने पढ़ा था वेलाइयो कोलंबन, वो ड्वार्फिंग रूट स्टॉक था। आम के अंदर गुआवा में पढ़ा है हम लोगों ने कौन सा? चाइनीज गुआवा, चाइनीज गुआवा। और यहाँ पर एप्पल में पूछा हुआ है तो एम नाइन जो है वो इसका सबसे छोटा मूल वृंत जो है वो कहलाता है। और इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, question number 85, cricket ball, cricket ball is the variety of, cricket ball किसकी वैरायटी है? ऑप्शन में है लोकाट, गुआवा, अमरूद, लीची और सपोटा। साथियों क्रिकेट बॉल और काली पत्ती, क्रिकेट बॉल और काली पत्ती ये बहुत ही फेमस वैरायटी है। किसकी? सपोटा यानी कि चीकू की वैरायटी है। और फिर हम बात करेंगे little leaf of the mango, आम में लिटिल लीफ जो समस्या है वो उसका कारण किसकी कमी? पोटास की कमी, फास्फोरस की कमी, कॉपर या जिंक की कमी। तो दोस्तों आम के अंदर लघुपर्ण समस्या या लिटिल लीफ जो होता है वो जिंक की कमी से होता है, ये आपको ध्यान देना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बात करें, question number 87, which of the following fruit is most suitable for high pH soil. वो कौन सा फल है जिसको ज़्यादा पीएच वाली मिट्टी में लगा सकते हैं? अब ज़्यादा पीएच वाली मिट्टी यानी कि जब पीएच की वैल्यू 7 से भी ज़्यादा हो जाती है तब इस प्रकार की मिट्टी को एल्केलाइन यानी कि क्षारीय मृदा हम कहते हैं। और जब पीएच ज़्यादा है मतलब मिट्टी क्षारीय है, और क्षारीय मिट्टी में कौन सा फल लगाया जाता है? लीची, आंवला, मैंगो और एप्पल। तो दोस्तों यहाँ पर आंवला जो है ये अधिक पीएच वाली मिट्टी यानी कि क्षारीय मिट्टी में एल्केलाइन सॉइल में लगाने के लिए सबसे बेस्ट होता है। तो हमारा आंसर आएगा यहाँ पर आंवला। अगला क्वेश्चन है, which of the following fruit does not belongs to the family Anacardiaceae. वो कौन सा फल है जो एनाकार्डिएसी परिवार में नहीं आता है? एनाकार्डिएसी फैमिली जो है देखा जाए तो वो मैंगो की फैमिली है, आम का परिवार है। और इस परिवार में और कौन कौन से फल हैं और कौन सा वाला फल यहाँ पर नहीं आएगा? कैश्यू नट यानी कि काजू आम के परिवार में आती है, पिस्टेशियो नट ये भी आम के परिवार में आती है, मैंगो ये भी आम डेफिनेटली मेन तो वही है, तो यहाँ पर हमारा आंसर आएगा पिकानट। पिकानट जो है वो यहाँ पर एनाकार्डियसी फैमिली में नहीं आएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, kinnow. Kinnow cultivar of the citrus is a hybrid between. Mandarin में एक बड़ी फेमस वैरायटी किन्नो, वो किन किन के बीच का क्रॉस है? और यहाँ पर एक king into willow leaf, king into Owari, king into Cleopatra और किंग इंटू डैंसी। साथियों किन्नो, किन्नो किन किन के बीच का क्रॉस है? Kinnow is a cross between king into willow leaf. और किन्नो को डेवलप करने वाले साइंटिस्ट एच बी फ्रॉस्ट, और एच बी फ्रॉस्ट ने इसको कैलिफोर्निया के अंदर डेवलप किया था। और, और आपका एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि किन्नो को डेवलप करने वाले साइंटिस्ट कौन है, इन्होंने कहाँ पर डेवलप किया? तो एच बी फ्रॉस्ट ने किन्नो को डेवलप किया था कैलिफोर्निया के अंदर, और वहां से फिर ये इंडिया में इंट्रोड्यूस किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़े, और हमारा अगला जो क्वेश्चन है, deficiency of the following is responsible for whiptail in cauliflower. बड़ा बेसिक सा क्वेश्चन है। कॉलीफ्लावर यानी कि फूल गोभी में व्हिपटेल नाम की जो समस्या है उसका कारण क्या है? मैंगनीज, बोरान, जिंक या मोलिब्डेनम की कमी। तो यहाँ पर हम बात करेंगे मोलिब्डेनम की कमी से फूल गोभी में व्हिपटेल नाम की समस्या हो जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें, अगला हमारा क्वेश्चन, और इसके पहले कि मैं अगला क्वेश्चन डिस्कस करूं, हालांकि आप सभी लोग जानते हैं कि हम लोग हॉर्टिकल्चर की एग्जाम की प्लानिंग के लिए यहाँ पर ये डिस्कशन कर रहे हैं, और ये आप अपना आकलन कर पाए कि आपकी हॉर्टिकल्चर की तैयारी का लेवल क्या है, और आप सबसे पहले ये समझ पाए कि एग्जाम का लेवल क्या होता है, किस प्रकार क्वेश्चन वहाँ पर आते हैं, उन्हीं को हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। और जो छात्र RHEO की एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं वो हमारे साथ में जुड़ सकते हैं, और हम लोग ऑनलाइन क्लासेस हमारी स्टार्ट हो चुकी है, उसमें आप लोग गूगल के प्ले स्टोर से हमारा Apical Agri Academy का जो मोबाइल एप्लीकेशन है उसको डाउनलोड कर सकते हैं, और उसमें डेली हम लोग दो घंटे लाइव क्लासेस चला रहे हैं, तो वो जो क्लासेस है वो आप भी ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए क्वेश्चन है, khirni and mahua are the root stock of. बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। खिरनी और महुआ ये दो बहुत ही प्रचलित मूल व्रंत हैं, कौन से फल में इस्तेमाल किए जाते हैं? कस्टर्ड एप्पल यानी कि सीताफल, सपोटा यानी कि चीकू, लीची और जामुन। साथियों यहाँ पर हम बात करेंगे खिरनी और महुआ, इन दोनों को एज ए रूट स्टॉक की हम बात करें, सपोटा चीकू के अंदर इस्तेमाल में लाया जाता है, तो ये चीकू के बहुत ही प्रचलित मूल व्रंत हैं। फिर क्वेश्चन है, little leaf of the brinjal is caused by. बैंगन में लघु पर्ण नाम की जो समस्या है उसका कारण क्या है? और वायरस, बैक्टीरिया, माइकोप्लाज्मा और फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर। तो बैंगन के अंदर लिटिल लीफ जो होती है वो माइकोप्लाज्मा की वजह से होती है।
माइकोप्लाज्मा को माइक्रोब्स का जोकर भी कहा जाता है। सूक्ष्म जीव जगत का जोकर कौन है? माइकोप्लाज्मा। और जब माइकोप्लाज्मा किसी प्लांट के अंदर कोई डिसीज के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, माइकोप्लाज्मा की वजह से पौधे में कोई बीमारी होती है, तो उस माइकोप्लाज्मा को फाइटोप्लाज्मा भी कहा जाता है। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, माइकोप्लाज्मा को ही फाइटोप्लाज्मा कहा जाता है। चलिए क्वेश्चन है, for complete preservation of the for complete preservation the percentage of the sugar in fruit jam. Jam की हम बात करें, जेम यदि हम बना रहे हैं तो जेम बनाने के लिए जेम का परीक्षण यदि करना है तो शक्कर की मात्रा कितनी होना चाहिए? 90%, 70%, 50% या 30%। साथियों अगर हमें कंप्लीट प्रिजर्वेशन करना है, परमानेंट प्रिजर्वेशन करना है, लंबे समय तक खराब होने से बचाना है, तो किसी भी खाद्य पदार्थ में जब शक्कर की मात्रा, शुगर की क्वांटिटी 70% के आसपास होती है तो वो हमेशा के लिए लंबे समय के लिए परिरक्षित हो जाता है। तो यहाँ पर 70% जो है वो शुगर का परसेंटेज होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें और अगला जो क्वेश्चन है, which one of the following is not the variety of brinjal. यहां पर जो दी गई वैरायटियां हैं इन सब में वो कौन सी वैरायटी है जो बैंगन की नहीं है? पंत बहार, पंत सम्राट, पंत ऋतुराज और पूसा क्रांति। साथियों इन सभी में पंत बहार जो वैरायटी है ये बैंगन की नहीं है, क्योंकि पंत बहार जो है वो टमाटर की वैरायटी है, टोमेटो की वैरायटी है। तो यहाँ हमारा आंसर आएगा कि पंत बहार जो है वो बैंगन की किस्म नहीं है, और बाकी जो किस्में ये सब बैंगन की किस्में हैं। इसमें पंत सम्राट जो है ये बैंगन के अंदर मल्टीपल डिसीज रेसिस्टेंट वैरायटी कहलाती है। बड़ा अच्छा क्वेश्चन बनता है कि बैंगन की मल्टीपल डिसीज रेसिस्टेंट वैरायटी कौन सी है, तो हम बात करेंगे पंत सम्राट जो है वो मल्टीपल डिसीज रेसिस्टेंट वैरायटी है, किसकी? बैंगन की। चलिए question number 95, onion variety for kharif cultivation in North India. Kharif के मौसम में, बारिश के मौसम में लगाने के लिए प्याज की कौन सी वैरायटी उपयुक्त है? कहां पर? उत्तरी भारत में। ऑप्शन में N fifty three, Pusa white, Pusa red और अर्का निकेतन। साथियों इन सभी में एन फिफ्टी थ्री जो है इसको हम लोग खरीफ के सीजन में लगा सकते हैं। तो यहाँ हमारा आंसर आएगा कि जो एन फिफ्टी थ्री वैरायटी है प्याज की वो खरीफ में लगाने के लिए बेस्ट होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें और यहाँ पर question number 96, jamun belongs to the same family as, यानी कि जामुन उसी परिवार से संबंधित है जिस परिवार में इनमें से और कौन सा एक फल आता है? गुआवा, पीच, एप्रिकॉट और जैकफ्रूट। साथियों जामुन का परिवार है मिर्टेसी और मिर्टेसी परिवार में गुआवा यानी कि अमरूद आता है। तो यहाँ हम कह सकते हैं कि जामुन और अमरूद दोनों का एक ही परिवार है। फिर हम बात करेंगे mango tree bears the fruit on, यानी कि आम के पेड़ पर फल जो है वो कहाँ लगते हैं? ओल्ड सीजन ग्रोथ यानी कि पुरानी वृद्धि वाली शाखा है, या करंट सीजन ग्रोथ यानी कि नई वृद्धि वाली शाखा। तो आम की हम बात करेंगे, आम में हमेशा पुरानी वृद्धि वाली जो शाखा होती है ओल्ड सीजन ग्रोथ, उसी पर फ्रूटिंग सबसे ज्यादा होती है। तो आम में फलन कहाँ होता है? पुरानी शाखाओं पर, या पुराने मौसम की जो शाखा होती है एक मौसम पुरानी, वहां पर फल लगते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 98 है, botanically loquat is a type of the fruit. Loquat जो कि रोजेसी परिवार का एक फल है और इसके फल के प्रकार को क्या कहेंगे? नट, पोम, बेरी या ड्रूप। साथियों लोकाट को पोम कहा गया है। जिस प्रकार से एप्पल का जो फल का प्रकार है वो भी पोम है, और जो लोकाट है इसके फल का प्रकार भी पोम होता है। और इसके बाद अंतिम दो क्वेश्चन, आज के आखिरी दो क्वेश्चन, क्योंकि आज भी हम लोग 50 क्वेश्चन का टारगेट लेकर के आए थे और नेक्स्ट वीडियो में भी मैं आपको फिर से 50 क्वेश्चन का और प्रैक्टिस करवाने वाला हूं। आपको हमारे साथ में बस बने रहना है और एग्रीकल्चर की एग्जाम, हर प्रकार की एग्जाम के लिए हम लोग खैर उसकी तैयारी करवा रहे हैं, लेकिन हमारा प्रयास है कि अभी जो RHEO की वैकेंसी आने वाली है, जिसकी एग्जाम फरवरी के अंदर होने वाली है, उसी को हम लोग यहाँ पर टारगेट कर रहे हैं। चलिए क्वेश्चन है 99, the ultra dwarf rootstock, ultra dwarf rootstock of the apple. अभी थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा था कि dwarfing rootstock of the apple, वहां पर आंसर आया था एम नाइन, है ना। यहां पर अल्ट्रा ड्वार्फ की बात करी गई है, तो सेमफल में अल्ट्रा ड्वार्फ रूटस्टॉक की बात करेंगे जो एम ट्वेंटी सेवन है ये अल्ट्रा ड्वार्फ के अंतर्गत आता है। तो ड्वार्फ की बात करेंगे एम नाइन, लेकिन अल्ट्रा ड्वार्फ की बात करेंगे तो एम ट्वेंटी सेवन जो है ये हमारा आंसर आएगा। और लास्ट क्वेश्चन दोस्तों, hen and chicken in the grape, अंगूर में हेन और चिकन जो व्याधि है उसका कारण क्या है? तो डेफिनेटली हमने पढ़ रखा है, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है कि बोरोन की कमी से अंगूर के अंदर हेन और चिकन नाम की समस्या आ जाती है। साथियों इस प्रकार से ये आज के हमारे 50 क्वेश्चन होते हैं। अगले लेक्चर में फिर मैं आपको हॉर्टिकल्चर के अगले 50 क्वेश्चन जो है जो आपकी एग्जाम में आए हुए हैं, यहाँ पर सारे क्वेश्चन वही है मैंने शामिल किए हैं जो किसी न किसी हॉर्टिकल्चर की एग्जाम में आए हुए हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग फिर से क्वेश्चन की डिस्कस करेंगे, तब तक आप हमारे साथ बने रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।